नमस्कार में पी न्यूज में आपका स्वालत है आपके साथ मैं हूँ अंगीत इविदी कस्वा भोगाओं में चोरों के वोसले दिन प्रदिन पढ़ते चले जा रहे हैं बीती रात मौला नत्फान में बंध पड़े मकान का ताला तोड़कर पचास जार की नगदी वसोने के आपुसर चोर अपने साथ ले गई देखिए हमारे संबाद दाता गुजारे मन की ये रिपोर्ट कस्वा भोगाओं में बिती रात मौला नत्फान निवासी राजन्द साक के पुत्र मनकूल साक के अपनी पतनी बंधना साक के साथ आगरा दबा ले ने गई थे सुबह आकर देखा तो मकान का ताला तूटा हुआ था अंदर का सारा सामान बिखरा हुआ पड़ा था राजन्द साक के ने बताया कि चोर उनके घर में रखी पचास जार की नगदी लाखों रुपे के सोने चांदी के आवूसर एक लेपटॉप मकान के कागजात बा अन सामान चुरा ले गई घटना की तहरीर पुलिस को दी गई पिछले एक सबता से चोरियों का ग्राफ इंचाज चोरों को पकड़ना दूर रही उनकी परचाई तक नहीं चूपा रहे हैं अब देखना होगा पुलिस चोरों को पकड़ पाएगी या हमेशा की तरह सिर्फ कारबाई की बात करती रहेगी पकी जो चोरी होई है कैसे होई है यह था मतलब कल जो है रुकड़ी पाँच बजे जो है जी जी आगरा कई हुए थे दबाई जने के लिए जी तो इसके बाद मुतर साम को च्छे बजे करीब बताब वहां से लगए दस बजे करीब लोटे अच्छा अच्छा तो बरसाप तो उसमें जो है क्या था कि एक अंदर से लॉट लगा था उसमें बे चोट की गई है जी तो तो अन्दर जो है यह में जीना यह भी बन फुला हुआ था अंदर देखा तो सब जीना को सब ले गए उसे बचा कोशन नहीं है अब प्रतियाच है सामने है जैसे अंदर आए बाद देखा तो सब जांताब पलोगवा तो आपने क्या पुलिस को सूचना दी थी तो पुलिस को के पर आई थी किया हां मतलब जो है सो नंबर फन पिया लेकिन वहाप पे अमाय तरह मिल नहीं सका आप अबाद सेबा नहीं जो आपने पुलिस की पुलिस को क्लों के अई तो आपने पुलिस की तो पंदेले लोगों 20 मिmpreघा चाहय मोगी आप्टेलर सवने अईूटा था नहीं उठाता था एक्छा। कुछ कैस्ट लागे गागा कैस्ट भी उसमें 30 रुपे रखा दुगा था आगरा जाने के लिए लेकिन उसके वहां पेच्छा में कुछ कमी रुपे लेकर पहुंचे थे यहां पर हमारे 30 पर रखे हुए तेयल बारी में वो भी नहीं मिल सके जी